मान्यता अनुसार भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को भगवान गणेश जी का जन्म हुआ था। इस दिन घर घर में मिट्टी के गणेश जी की स्थापना होती है। अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार इस बार 6 सितंबर से गणेश उत्सव का प्रारंभ हो रहा है और विसर्जन अनंत चतुर्दशी के दिन होगा। आओ जानने हैं कि गणेश प्रतिमा की स्थापना और विसर्जन की आसान विधि, लेकिन उस ऐसी पहले बात कर लेते हैं स्थापना की। आखिर हमें गणेश भगवान की स्थापना कैसे करनी है, तो चलिए बात करते हैं। ऐसे करें गणेश स्थापना। गणेश जी को प्रसन्न करना है तो प्रसन्नता पूर्वक और विधिवत रूप से श्री गणेश जी का घर में मंगल प्रवेश होना चाहिए। गणेश जी के आगमन के पूर्व घर और द्वार को सजाया जाता है और जहां उन्हें स्थापित किया जाएगा उस जगह की सफाई करके उसे पूजा के लिए तैयार किया जाता है। बाजार जाने से पहले नवीन वस्त्र धारण करें, सिर पर टोपी या साफा बांधें, रुमाल भी रखें, पीतल या तांबे की थाली साथ में ले जाएं, नहीं तो लकड़ी का पाट ले जाएं, जिस पर गणेश जी विराजमान होकर घर में पधारेंगे। इसके साथ ही घंटी और मंजीरा भी ले जाएं। बाजार जाकर जो भी गणेश जी पसंद आए उसका मोल भाव न करें, उसे आगमन के लिए निमंत्रित करके दक्षिणा दे दें। फिर गणेश जी की प्रतिमा को धूमधाम से घर के द्वारा पर लाएं और द्वार पर ही उनकी आरती उतारें, मंगल गीत गाएं या शुभ मंत्र बोलें। इसके बाद गणेश जी की मूर्ति को स्थापित करने के पूर्व ईशान कोण को अच्छे से साफ करके कुमकुम से स्वस्तिक बनाएं और हल्दी से चार बिंदी बनाएं। फिर एक मुट्ठी अक्षत रखें और इस पर छोटा बाजोट, चौकी या लकड़ी का एक पाट रखें। पाट पर लाल, पीला या केसरिये रंग का सूती कपड़ा बिछाएं। चारों ओर फूल और आम के पत्तों से सजावट करें और पाट के सामने रंगोली बनाएं। तांबे के कलश में पानी भरकर उस पर नारियल रखें। आसपास सुगंधित धूप, दीप, अगरबत्ती, आरती की थाली, आरती, पुस्तक प्रसाद आदि पहले से रख लें। अब परिवार के सभी सदस्य एकत्रित होकर एयूएम गंगणपते नमः का उच्चारण करते हुए प्रतिमा को पाट पर विराजमान करें। अब विधिवत पूजा करके आरती करें और प्रसाद बांटें। इस तरह करें गणेश विसर्जन। भगवान गणेश जी की विधिवत पूजा करने के बाद हवन करें और फिर गणेश का स्वस्तिवाचन का पाठ करें। अब एक लड़की का स्वच्छ पाट लें और उस पर स्वस्तिक बनाएं, फिर अक्षत रखकर पीला या गुलाबी रंग का वस्त्र बिछाएं और चारों कोनों में पूजा की सुपारी रखें। अब जिस स्थान पर मूर्ति रखी थी उसे पर से उठाकर जय घोष के साथ उन्हें इस पाट पर विराजमान करें। विराजमान करने के बाद गणेश जी के सामने फल, फूल, वस्त्र और मोदक के लड्डू रखें। एक पार पुण्य आरती करके उन्हें भोग लगाएं और नन्हे नए वस्त्र पहनाएं। अब रेशमी वस्त्र लेकर उसमें फल, फूल, मोदक, सुपारी आदि की पोटली बांधकर गणेश जी के पास ही रख दें। इसके बाद दोनों हाथ जोड़कर गणपति जी से प्रार्थना करें। अगर 10 दिनों की पूजा के दौरान को भूल चूक या गलती हो गई हो तो क्षमा मांगे।
अब सभी गणपति बप्पा मोरिया के नारे लगाते हुए बप्पा को पाट सहित उठकर अपने सिर या कंधे पर रखें और जयकारे के साथ घर से विदा करने विसर्जन स्थान पर ले जाएं। विसर्जन के स्थान पर ध्यान रखें कि चीजों को फेंके नहीं, बल्कि पूरे मान सम्मान के साथ विसर्जित करें। इसके बाद हाथ जोड़कर क्षमा मांगते हुए अगले बरस आने का निवेदन करते हुए घर आ जाएं। विसर्जन के समय उनकी कर्पूर से आरती जरूर करें। यदि घर पर ही किसी टब या होद में विसर्जन कर रहे हैं तो पूरी प्रक्रिया को निभाएं। निर्माल्य को एक जगह एकत्रित करके उचित जगह पर विसर्जन करें। घर में विसर्जन करने के बाद वह पानी और मिट्टी घर के गमले या गार्डन में विसर्जित कर। भगवान गणेश हिंदू धर्म में प्रथम पूजनीय देवता हैं। किसी भी शुभ कार्य और पूजा को शुरू करने से पहले भगवान गणेश की पूजा की जाती है। जैसा कि सभी जानते हैं कि भगवान श्री गणेश सुख समृद्धि के देवता हैं और उनकी कृपा से जीवन के सभी कार्य बिना किसी बाधा के पूरे हो जाते हैं, इसलिए लोग घर के मंदिर में भगवान गणेश की मूर्ति रखते हैं। यूं तो गणेश जी की सूंड को लेकर अलग-अलग धर्मों में अलग-अलग धारणाएं हैं। हमने अपने घरों में गणेश जी की मूर्ति हमेशा बाईं और मुड़ी हुई देखी है। ऐसा कहा जाता है कि दक्षिण दिशा की ओर सूंड वाली गणेश जी की मूर्ति घर में नहीं रखी जाती है। यदि गणेश जी की मूर्ति की सूंड दक्षिण दिशा की ओर मुड़ी हुई हो तो यह शुभ नहीं होता है। वह मूर्ति अपने आप टूट जाती है। आमतौर पर गणेश जी की मूर्ति में दक्षिण की ओर सूंड केवल मंदिरों में ही देखी जाती है। कहा जाता है कि गणेश जी की दक्षिणमुखी मूर्ति की पूजा विधि विधान से करनी चाहिए। अगर उस पूजा में कोई गलती हो जाए तो गणेश जी नाराज भी हो सकते हैं। लेकिन अगर हम भगवान गणेश की दक्षिण दिशा की ओर सूंड वाली मूर्ति की पूजा करते हैं तो भगवान गणेश की कृपा हम पर लगातार बनी रहती है। दक्षिणमुखी सूंड वाली मूर्ति की अगर सही विधि से पूजा की जाए तो यह मनोवांछित फल देती है। आइए ज्योतिष चिराग बेजान दारूवाला से जानते हैं कि गणेश जी की सूंड किस तरफ होनी चाहिए। ऐसी मूर्ति होती है बेहद शुभ। जब भी आप घर में गणेश जी की मूर्ति स्थापित करें तो ध्यान रखें कि गणेश जी की सूंड बाएं हाथ की ओर होनी चाहिए। माना जाता है कि ऐसी मूर्ति से घर में सकारात्मकता बनी रहती है और जीवन में सुख समृद्धि आती है। आप घर में सीधी सूंड वाले गणेश जी की मूर्ति भी स्थापित कर सकते हैं। ऐसी मूर्ति से घर का माहौल खुशनुमा रहता है और सुख शांति बनी रहती है। किस तरफ होनी चाहिए सूंड? कुछ मूर्तियों में गणेश जी की सूंड बाईं ओर तो कुछ में दाईं ओर दिखाई जाती है। गणेश जी की अधिकांश मूर्तियां सीधी अथवा उत्तर दिशा की ओर सूंड वाली होती हैं। ऐसा माना जाता है कि जब भी दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके गणेश जी की मूर्ति बनाई जाती है तो वह टूट जाती है।
ऐसा कहा जाता है कि अगर संयोग से आपको दक्षिणावर्ती मूर्ति मिल जाए और उसकी विधिवत पूजा की जाए तो आपको मनोवांछित फल मिलता है। बाईं सूंड वाली गणेश जी की मूर्ति की विशेषता, यदि गणेश जी की सूंड बाईं ओर मुड़ी हुई दिखाई दे तो हम इसे इड़ा या चंद्र से प्रभावित मानते हैं, जो हमारा बायां स्वर है। यह हमारी इड़ा नाड़ी का प्रतिनिधित्व करता है। सूर्य और चंद्रमा की सांसों के आदान प्रदान के दौरान हमारी नाक में दो स्वर चलते हैं। अगर हम बाईं नाक से सांस ले रहे हैं तो इसका मतलब है कि हमारा बायां स्वर काम कर रहा है और हमारी इड़ा नाड़ी जागृत है, तो इसका मतलब है कि हमारा दिन शांत और स्थिर रहने वाला है।
भगवान
श्री गणेश का स्वागत करने के लिए भक्त तैयार हैं। कल गणेश चतुर्थी है और अगर आप पहली बार गणपति बप्पा को अपने घर ला रहे हैं तो भगवान गणेश की स्थापना से पहले जरूरी नियम जान लीजिए। भाद्रपद मास का हिंदू धर्म में खास महत्व है। जन्माष्टमी से लेकर गणेश चतुर्थी तक कई बड़े त्योहार इसी माह में पड़ते हैं। इसी कड़ी में आज देश भर में हरतालिका तीज मनाई जा रही है, जिसके बाद कल बप्पा का आगमन होगा और धूमधाम से गणेश चतुर्थी मनाई जाएगी। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को बप्पा का जन्म हुआ था। इसी दिन को गणेश चतुर्थी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन से दस दिनों तक चलने वाले गणेश उत्सव की भी शुरुआत होती है। हर साल भक्त गणेश भगवान का स्वागत बहुत धूमधाम से करते हैं। इस दिन का भक्तों को हर साल बेसब्री से इंतजार रहता है। गणेश चतुर्थी के दिन भक्त बप्पा की स्थापना अपने घरों में करते हैं और पूरे विधि विधान से उनकी पूजा करते हैं। गणपति बप्पा को अपने घर में स्थापित करने के भी कई नियम हैं। बप्पा को प्रसन्न करने के लिए इन नियमों का सही तरीके से पालन करना बहुत जरूरी है। अगर आप गणेश चतुर्थी पर पहली बार भगवान गणेश को घर ला रहे हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है। आइए जानते हैं कौन सी हैं वो बातें। बप्पा को घर लाने से पहले इन बातों का रखें ध्यान। जिस मूर्ति में भगवान गणेश की सूंड उनके बाईं तरफ झुकी होती है, वैसी मूर्ति बहुत शुभ मानी जाती है। ऐसे में प्रतिमा घर लाने से पहले इस बात का ध्यान जरूर रखें।